नवी संस दे चालू सेशन दा आज तीसरा देन है, कल वी लोकसबा दे नवे चुनेगे पार्लिमेंटर मेंब्रान दे सौन चुक समागम दा देन रहा, स्पीकर दे ओदेनू लेके सत्ता तेरते विरोधी तरदे विच कोई सयमती नहीं बन सकी, एंडिये दे ओम बिरला आते इंडिया गाठ जोड दे सुरेश दे विचाले अज मुकाबला होवेगा, यानिके अज लगदा है के नवे स्पीकर दी चोन हो जावेगी, कॉंग्रेस पार्टी समेथ इंडिया गाठ जोड ने राहूल गांदी नू विरोधी तरदे लीडर चोन लिया है, कॉंग्रेस पा जो ने युक्तिदा एलान किता गया, पंजाब दे सारे 12 संसreा मेंबरा ने भी सौंच चुख लई है, ज़दके 13 में मेंबर पार्लिमेंट अमरित पाल सिंग नों सौंच चुकन दी लेई रहाई नहीं मिली, पंजाब दे सारे सांसद मेंब्राने पंजाबी पाशा दे विच ही सौंच चुकी ते बारा दे विचों दो हर समरत को और बादल ते गुर्जीत सिंग ओजला रिपीट होनवाले लोगसबा मेंबर ने जदके बाकी सारे चेरे लोगसबा दे विच पंजाब वल्लो नमेहन हाला के डॉक्टर तरमवीर गांधी पहलना वी लोगसबा चोंड जितके पार्लिमेंट विच पहुंची सन अजाद उमीदवारा दे विचों सरब जीत सिंग खा आजर नहीं सन पार्लिमेंट द महौल कुछ जिहा दिखाई देता पंतक सीटां ते जिते लीडरा ने सौच चोंड तो बाद गुरु साहवलो बक्षी फते बुलाई ता रिजर्व सीटां ते फी म्राव अंबेड कर दे जैकारे वी सुनाई देते कई एंपेज ने जैजव जैस समविदान एक कहके बीजेपी नो सुनेहा दिता के इंडिया ही पारत है जिसनों ओ बदलना चौंड देने सब तो पहला सौं गुर्दासपूर तो कॉंगरस ते जेतू एंपे सुक्चिंदर सिंगरंदावा ने चुकी अते अखीर विच वाहिग्रु जी का खालसा वाहिग्रु जी की फते बुलाई सरब जीत सिंग खालसा ने भी फते दी नाल ही सौंच चुकी हर समरत को और बाद अनन्दपूर सैवधी पंथक सीड़ तो जिते आमाद भी पाटी दी एंपी मलविंदर सिंग कांग ने इनकलाब जिन्दा बाद नारे लाए ते फते बुलाई अमरिंदर सिंग राजा बढ़ेंग ते जिलंदर तो कॉंगरस एंपी चरंजीत सिंग चन्नी ने हाल फलान त अनन्दपूर सैवधी पाटी दी एंपी गुर्मीट सिंग मीथ हें ने इनकलाब जिन्दा बाद नाल जैजवान जैकिसान दी नारे लाए पारलिमेंट वेच पंजाब दी मेंबर पारलिमेंटा दे सौंच उक समागम दौरान मुखमंतरी पगवंतमान वी मौजूद सन उ अमरित पाल दे पिता बापू तर सेम सिंग ने के है कि अमरित पाल सिंग नों सौंच उकन दी पंजाब दी कींदर सरकार तुरंत इजासत देवे नहींता लोकां दे रोदा सामना करना पवुगवा उना क्या के जान बुझ के सेंटर ते पंजाबियां सरकारां अमरित पाल सिंग नों सौंच उकन अडिक का डार रहिया ने जदके लोकां ने वड़े फत्वे नाल अमरित पाल नों जिताया है तेहों सरकारां दी जिम्मेदारी बाण दी है कि बड़े लोगफात्वे नाल संस्ती चोन जितन वाले व्यक्ति नू लोगसबा चल जाके बाण दी कारवाई करवाई जावे केने खडूर साही भी नहीं पूरी दुनिया दे पंजाबियां चिक उसे दी लहर बाण रही है जे सरकारां ने रहिंदे समय अपनी जिम्मेदारी ना निबाई था बड़े लोगरोधा सामना करना पवेगा आते परवार अदालदा दर्वाजा खड़कॉन लेवी मजबूर ह ओवेगा साही दे पा वार्थी फ्रीप्तошकी अजब लोगरोधा खड़की इसी फेड़कॉन चर्ड़काबिया लेत डर्याजाज़रा इंडिया खड़कॉन करेंगा मृतिल लहार केम्नी लेवी मजबूर नसी फूर्प हारंना नहीं मरियादा देल गालना चुरक्षननी मोडी ने एमर्जन्सी नो लेके कल फिर कोउंग्रस ते तिखान साथ देया किंदे एमर्जन्सी लॉण वाले संविधा आनते प्यार ना जताउन. केदे जड़ी वाण सकता देश विच एमर्जन्सी लाई गई सी ओ मान सकता अज भी पार्टी विच मौजूध है. कोउंग्र परदान मंतरी नरेंदर मोधी तो इलावा बीजेपी दे कौमी परदान जेपी नडडा ने वी कहा के ए ओही लोग ने जो समिदान बचाउन दी दोहाई दे रहें ने ज़र के अमर्जनसी समेना ने लोगतां तत्य समदान नो खतम करण कोई कसर नी छड़ी देश का कोई प्रमुखनेता नहीं था जो बचा हो कोई प्रमुखनेता नहीं दुझे बसे आम आदमी पार्टी दे नवे एंपी मीठेर ने कहा कि जे कॉंगर्स ने गलती किती सी बीजेपी वीओ ही कर रही है दस साल तो जनसी वर्गी हलात ने के जिवाल समेत अपने विरोधियानों चूठे के स्तर्च करके जेल पे जया जा रहे हैं सिरकाना तोड़ियां जा रहे हैं काला दिफ्स तो हमारे लिए आज ही है क्योंकि आज पहली बार मतलब के पूरे देश से सांसत चुनके आ रहे हैं और आज ही कॉंस्टीशन की दजियां उडानी प्राइम नेस्टर और उनके साथियों ने शुरू कर दिया तो हमारे लिए तो पिछले 10 साल भी काले दिन थे क्योंकि आए दिनी डिक्टेक्टरशिप और लोगतंतर की हत्या पूरे देश में की जा रही है ओपोजिशन के लीडर्स को उठा ठाके जेलों में डाला जा रहा है आप रिसेंटली भी देखिए अरविंद के इजरिवाल जी के मतलब के अभी जास्वाब की स्टेटमेंट भी ने भी आई उससे पहले इडी कोट में चली जाती है तो सारा कुछ पूरे देश के लोग देख रहे हैं पिछले 10 साल से मारे लिए तो काला दिनी चल रहे है श्रोमनी काली दल्दे परदान सुबीर सिंग बादल दावी ब्यान आया है ट्वीट कार देया सुबीर ने कि 25 जून उन सुपचतर अजाद पार दे थे हां सविच लोगतंतर ले सब्तो काला देन सी हंकारी इंद्रा गांधी ने चानक ओस अधालती फैसली न तोड़न ली देश विच सक्त एमर्जंसी लाई सी जिस विच उसनू चोनावी दर्वेहा रांदा दोशी टैर आया गया सी उदर MP बन दया ही गुरमीत सिंग मीथियर नू वड़ी जिम्मेदारी मिली है तिन्ने MPs विचो सब्तो वाद लीड नाल जित्ते मीथियर नू आम आदमी पार्टी ने लीडर ओफ दे हाउस बनाया है डॉक्टर राजकुमार चबिवाल नू डिप्टी लीडर दी जिम्मे लीडर होंगे